रोहन की बर्दे पाटी नीलम संग हुआ हाथसा बारो पर लगा इल्जाम ZTV के सीडिल भागे लक्षमी में मनाया जा रहा है रोहन का जन दिन और रखी गई है ओबरोई मेंचिन में रोहन की बर्दे पाटी और इस बर्दे पाटी में शामिल है पारो लक्षमी क्योंकि इन्हें मिला है स्पेशल एंविटेशन रोहन की तरफ से हलाकि मलिश्का नीलम और करिश्मा बिलकुल भी खुश नहीं है लक्षमी और पारो के यहां होने से लेकिन रोहन की जित पर इस पार्टी में ये भी हो गए है शामिल और देखी कैसे कि सभी बच्चे बर्दे पार्टी को कर रहे हैं इंजॉय जह एक तरफ चल रहा है सलिब्रेशन तो वहीं दूसरी तरफ रचा जा रहा है शडियंत्र जो रच रही है मलिश्का पारो और लक्ष्मी के खिलाफ असल में मलिश्का ने ऐसी चाल चली है जिसमें बुरी तरह से पारो फस जाएगी और पारो फसेगी तो तकलीफ होगी लक्ष्मी को बई बर्दे पार्टे के इस डेकरेशन वाली दिवार में मलिश्का ने पारो की डॉल फसा दी है और यही डॉल निकालने पारो पहुँचती है और यह दिवार नीलम पर जा गिरती है जिस वजह से नीलम बुरी तरह से हो जाएगी खायर और इसका इल्जाम आएगा बारो पर क्योंकि उसे पकड़ने पुलिस भी पहुँच जाएगी यह रोहन की बर्दे पार्टी है और हम सब बहुत ही एक्साइट है और बहुत ही एंथुजियस्टिकली पार्टी की गई है और आप देखी रहे हैं डेकोरेशन चिल्रन्स थीम है बच्चे आए में हैं अफकॉस अनफॉचुनेटली हमें इस पार्टी में लक्ष्मी को भी बलाना पड़ गया है विकोज रोहन ने जित की की लक्ष्मी आए तो लक्ष्मी और शालू भी यहां पर आए में बच हमने उनसे पार्टी में भी वही पूचा है कि जैसे यह खत्म होगी तो इस पार्टी में जहां पर नीलम भावी के साथ कुछ इंसिडेंट हो जाएगा और उस इंसिडेंट के लिए ओविसली हम लक्ष्मी या पारो को भी बलेम करने वाले होई फसने वाली है अपकी बार और इस इंसिडेंट में नीलम भावी को एक्ष्मी बहुत चूट लग ज आप अच्छे नहीं हो तो पारो आपको लाइक नहीं करती है तो नीलम भावी भी इस बात से कंविंस हो गई है कि ऐसा कुछ है तो क्यूंकि वो कंविंस हो गई है और वाल उनके उपर गिरेगी तो आपिसली सारा बलेम पारो पर आ जाएगा तो फिलहाल यही है इस अज़िए तो पारो के पर ब्लेम आही जाएगा और पुलिस भी ले चाहेगी पारो को अब आगे क्या होता है क्या लक्षमी ब्लेम अप्ने उपर ले ले लिती है पारो को बच्छाने के लिए आम शूर कोई ना कोई अगला ड्रामा तो अन्फोल्ट होने ही वाला है आगे तो उसका हमें आगे ही इंतजार करना पड़ेगा पर फिलाल हॉस्पितल में भी एक बहुत बढ़ा ट्रामा है अभी आगे जहां हम एक दूसरे को ब्लेम करने वाले हैं कि क्या हुआ है तो यह फंक्षन है रुहन का बड़े है इसलिए सब इतने सरजनतर हुए अछह अच्छे कप्ड़े पहन है और पूरा अंच्छा सा फंक्षन किया जा रहा हु है वह नीलम मामी की बहन, वह उनकी बहन, आरिये आंचल, हां, मतलब नीलम मामी की बहन है online, तो नहीं होता नाज़ तो थोड़ा सा मतलब उनकी ही परछायी है , आंचल नीलम मामी की परचायी है, उसकी तरह in itgravyn पार्टी में ट्विस्ट यह आने वाला है कि मलिशका जब लक्षमी आती है और मलिशका को उसे नहीं पसंदे कि लक्षमी यहा पे आई ग्यरा तो वो जो बर्दे वॉल है उसको वो लक्षमी जहाँ उसे ये लगता है कि लक्षमी खरी है तो वो बर्दे वॉल गिराने की ट्राइ करती है बर्दे वॉल गिरती है बट लक्षमी की जगर पे वहाँ पे होती है हमारी नीलम मामी अनुष्का तो आफकॉस साथ देगी ही बाट अभी ये वाल वाली बात आएगा इस अनुष्का को नहीं बता है वो उसके लिए भी एक सर्प्राइस हो सकता है पार्टी में अब पार्टी है इतना बड़ा फंक्शन है तो टॉर्न एंट विस्ट होंगी अब क्या टॉर्न ट्विस्ट होते हैं वो तो देखना पड़ेगा आगे तो भाई अब देखने हुगा कि कैसे लक्ष्मी अपनी बेटी पारो को बचाए की मुझा निशाद के साथ ब्यूरो रिपोर्ट हम तो 24-7 करते हैं आपके entertainment के हर सपने को पूरा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है आपको पता है आपको क्या करना है आप इसे लाइक करें कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दे और ऐसे ही exclusive content के लिए हमारे चानल को subscribe ज़रूर करें अगर आप यही वीडियो फे Facebook पेज को भी follow करें और अब तो आप हमें follow कर सकते हैं WhatsApp पर भी नाम तो आप सबको पता ही है सास बहु और पेटिया